सबा भाई, हम लोग जब मैच चल रहा था तो मैं प्रखर को बोल रहा था, प्रखर आ रहे थे क्योंकि प्रखर विराट के बहुत बड़े फैन हैं और हम लोगों ने सोचा था कि विराट पे ज़्यादा बातें करेंगे, लेकिन छह मैचे मैचेस में तेईस विकेट है और कमाल की इकॉनमी, और आप विराट पे पूछना चाह रहे थे।
अब विराट में सवाल मेरा सर यही है कि सबसे पहले तो अक्सर उनको कहते हैं कि स्ट्राइक रेट थोड़ी सी डाउन रहती है बीच में, और कई मेरे ऐसे जानने वाले भी हैं जो मुझसे कह रहे हैं कि नहीं और रन बन सकते थे अगर विराट थोड़ा सा उस टाइम अगर एक्सेलरेट करते। तो आ, ये आप ही बताइए कि उस उस जिस स्थिति में विराट थे और पारी को एंकर कर रहे थे, दूसरी तरफ से श्रेयस अय्यर अच्छा अपने खुले खुले शॉट्स खेल रहे थे, लेकिन विराट जो है वो एंकर कर रहे थे, क्या उस वक्त अगर जल्दबाजी होती और अगर हम 400 या 450 की ओर देखने लगते तो हो सकता है कि शायद तीन सौ अट्ठानवे भी नहीं बनते। तो उस केस में क्या आपको लगता है कि सही था विराट का खेलना जिस तरीके से विराट ने खेला उस टाइम पे?
फैन का क्वेश्चन है
नहीं नहीं, सही सवाल है आपका और उसका जवाब यही है कि बहुत ही उचित पारी रही है Virat Kohli की, और ये पारी आ, उनके अपनी तरफ से नहीं है, ये पारी उनकी टीम के लिए है, क्योंकि टीम ने उनको यही रोल दिया है और इसी वजह से ये बार बार मैं बात दोहरा रहा हूँ अपने कि इसी वजह से रोहित शर्मा और शुभमन गिल इतनी एग्रेसिव शुरुआत दे रहे हैं, ताकि वो प्लेटफॉर्म प्रदान कर रहे हैं Virat Kohli को कि आप समय लेकर बैटिंग कीजिए। भारत का प्रयास यही रहा है कि Virat Kohli को विकेट पर रहना है और दूसरे छोर से कोई भी बैटर आएगा उनके पहले या फिर उनके बाद में, वो एग्रेसिव बल्लेबाजी कर सकता है और इसी वजह से भारत ने इतना बड़ा स्कोर स्कोर खड़ा किया है। भारत की समस्या तब बढ़ती है जब Virat Kohli जल्दी आउट होकर वापस चले जाते हैं, तब दबाव बढ़ता है भारत के ऊपर, तब जो जो और जो खिलाड़ी जिनके पास उतना अनुभव नहीं है वो उस दबाव को ठीक प्रकार से झेल नहीं पाते। इसी वजह से ये स्ट्रैटेजी अपनाई है राहुल द्रविड़ और रोहित शर्मा ने कि Virat Kohli का नंबर तीन पर आके बैटिंग करना और लंबी पारी खेलना ये बहुत ज़्यादा आवश्यक है भारत के सक्सेस के लिए, चाहे भारत चेस कर रहा हो या भारत टारगेट सेट कर रहा हो। इसीलिए आपने देखा होगा कि ये विश्व कप में एक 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 नए सिरे से बल्लेबाजी देखने को मिल रही है हमें Virat Kohli की। टारगेट सेट करते समय भी Virat Kohli शानदार पारियां खेल रहे हैं, बड़ी पारियां खेल रहे हैं। टारगेट चेस करते हुए तो उन्होंने सालों साल इस तरह की पारियां खेली, इसी वजह से उनको चेज मास्टर कहा जाता है। पर यहाँ पर एक बहुत बड़ा अंतर आया है, भारत को यह एहसास हो गया है कि Virat Kohli अगर अंतिम समय तक खेलेंगे तो दूसरे जो बल्लेबाज है उनका मनोबल और ज़्यादा बढ़ जाता है और फिर वो एग्रेसिव स्टाइल में खेलेंगे। इसी वजह से यहाँ पर देखिएगा कि जब जब भारत ने पहले बैटिंग की है वहाँ पर भारत ने तीन सौ सवा तीन सौ रन बनाए हैं। कठिन परिस्थिति में भारत ने दो सौ सत्तर, दो सौ बहत्तर रन भी आप भी बनाए हैं। तो मुझे लगता है कि ये जो रोल है वो आइडेंटिफाई किया गया है Virat Kohli के लिए और इसी वजह से वो शीट एंकर का रोल अदा कर रहे हैं। हर एक पारी में अगर आप देखेंगे विमल और प्रखर के, तो शुरुआती दौर जो रहता है Virat Kohli का पारी का, वहाँ पर उनका स्ट्राइक रेट होता है पचहत्तर अस्सी का।
सबसे बड़ सब।
जी।
पंद्रह बीस पच्चीस रन बनने के बाद ही वो एक्सेलरेट करते हैं और अंत में जब उनकी पारी समाप्त होती है तब तक उनका स्ट्राइक रेट एक सौ, एक सौ दस का हो जाता है, जो कि भारत को चाहिए।
क्या ये शतक?